Hello guys, welcome back to my YouTube channel Gharelu Shiksha. Friends, क्या आप भी अपने बच्चे के शरीर में आने वाले अनचाहे बाल हेयर ग्रोथ से परेशान हैं? क्या आपको भी लगता है कि मैं अपने बच्चे के शरीर में आने वाले अनचाहे बाल को कैसे रिमूव करूं, कैसे उसको जड़ से निकालूं? तो आज का रेमेडी बिल्कुल आपके लिए है। तो हमने सबसे पहले ले लिए हैं गेहूं का आटा और उसमें डाल दिया है थोड़ा सा दूध, जिससे हम इसका लोई बना सके। दूध हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि आटा का लोई जो है वो गीला हो जाएगा। तो हमने आटा में हल्का सा दूध डाल के इसको अच्छे से गूँथ लेना है। बिल्कुल घरेलू इंग्रेडिएंट से बनाऊंगी फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा रेमेडी बनकर तैयार होगा जो आपके बच्चे के शरीर में आने वाले अनचाहे बालों को जड़ से निकालेगा। कई बच्चे पैदा होते हैं ना तो इतने ज़्यादा उसके शरीर में फोरहेड पे, शोल्डर पे, कान पे, सीने पे, छाती पे, पीठ पे इतने ज़्यादा हाथ पैर में बाल होते हैं ना कि बच्चे का फेस जो है अच्छे से समझ में नहीं आता और ये बहुत बड़ी परेशानी बन जाती है क्योंकि जब बच्चे छोटे रहते हैं और उनके शरीर में बाल आ जाते हैं फ्रेंड्स, फिर क्या होता है कि उम्र के साथ साथ बाल भी हार्ड होने लगता है और उसके बाद में रिमूव करना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत वाली बात हो जाती है। बाद में वो जड़ से बिल्कुल भी नहीं निकलता। तो बच्चे जब तीन माह के हो जाए ना, जब तीन महीने का हो जाए आपका बच्चा, तो ये रेमेडी आप यूज़ कर सकते हैं। तीन महीने के पहले छोटे बच्चे के में, जैसे एक दो महीने का है तो हमें उसके ऊपर ये ट्राई नहीं करना है क्योंकि बच्चे का स्किन जो है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, नाजुक होते हैं। तो ये रेमेडी का यूज़ हम बच्चे के तीन महीने के बाद ही करेंगे, जैसे चार पाँच छः महीने। तो एक साल तक अगर आपका बच्चा है तो ये रेमेडी यूज़ कीजिए, बाल जो है जड़ से निकल जाएगा फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा रेमेडी है। मैं इसका इस्तेमाल अपने बेबी के लिए करती हूँ क्योंकि मेरे बेबी के कान पे बहुत ज़्यादा बाल हो गए थे फ्रेंड्स, जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं दिख रहे थे और वो उसके एज के साथ बढ़ता जाता और ड्राई भी हो जाते तो वो टूटने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाता। तो ये ट्रिक मैंने अभी से यूज़ किया और अपने बेबी के कान में जितने भी बाल थे उसको मैंने रिमूव किया। बहुत ही अच्छा वर्क करता है फ्रेंड्स। ट्राई कैसे करना है वो आपको चलो मैं बताती हूँ। तो मैंने लोई अच्छे से गूँथ लिए है, देखो दूध से और आटे से। अब इसको इस तरीके से बेबी के स्किन में आपको मालिश जैसे करते हैं ना, वैसे ही आपको मालिश करना है। जैसे पीठ में अगर बाल है तो नीचे से ऊपर की ओर ले जाएंगे, जिससे जड़ में अच्छे से पकड़ बने और बाल जो है वो जड़ से टूटे। तो जहाँ जहाँ आपके बेबी के शरीर में बाल है उस तरीके से आप इसको आटे से मालिश करते जाइए। आटे में चिपक कर बाल जो है जड़ से टूटने लगेगा। और फ्रेंड्स, ये प्रोसेस हमें कब करना है, जब हम बेबी को नहलाने के लिए लेके जाए उसके दस मिनट पहले, क्योंकि आटा हो जाएगा तो नहलाए वही बेटर है, नहलाने के समय करें।
और एक बात को आपको ध्यान रखना है, बेबी को जब हम मालिश करते हैं तो उस समय ये प्रोसेस नहीं करना है, क्योंकि हम मालिश करेंगे तो बेबी के शरीर में ऑयल लगेगा और ऑयल लगेगा जिससे बाल जो है आटे में जड़ से पकड़ नहीं बनेगा। जब बाल ड्राई रहेगा फ्रेंड्स तभी बच्चे के जो शरीर में बाल है ना वो आटे में पकड़ ज़्यादा अच्छे से बनेगा, तो वो जड़ से निकलेगा। तो इस तरीके से आप अपने बेबी की स्किन में जैसे छाती वगैरह पर बाल रहते हैं, गाल में बहुत ज़्यादा बाल रहते हैं, फोरहेड यानी सर में बहुत ज़्यादा बाल रहते हैं, तो इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं। देखिए बेबी कितने ज़्यादा इरिटेट हो रही है, उसको पसंद नहीं आ रहा है क्योंकि उसको स्किन के जब मैं छूती हूँ ना तो वो बहुत ही ज़्यादा इरिटेट हो जाती है। तो आप इस तरीके से ये प्रोसेस कर सकते हैं और अपने बच्चे के स्किन में, शरीर में जहाँ पर भी अनचाहे बाल हैं, जैसे हाथ पैर में हो गया, हाथ पर भी रहते हैं, कई बच्चों के पैर में बहुत ज़्यादा बाल रहते हैं, तो इस तरीके से आप जैसे हम फेशियल वगैरह करवाते हैं, पार्लर में वैक्स करते हैं तो नीचे से ऊपर की ओर खींचते हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से आपको खींचना है। और छोटे बच्चे का शरीर से बाल हटाना फ्रेंड्स तो हम कोई भी कॉस्मेटिक चीज़ का यूज़ नहीं कर सकते ना, तो ये तरीका जो है बहुत ही अच्छा है, ये आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आप देखेंगे अगर इसको आप चार पांच बार ट्राई करते हो ना, जैसे कि रोज़ आप नहीं कर रहे हो तो एक दिन, दो दिन, चार दिन में आप ये प्रोसेस कर सकते हैं। तो आप इसको अगर चार पांच बार ट्राई करते हो तो आप देखेंगे आपके बच्चे के शरीर में जो बाल है वो बिल्कुल ही झड़ जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा रहते हैं ना बाल वो बिल्कुल ही कम हो जाएंगे। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये प्रोसेस आप छोटे बच्चे के में ना करें। जैसे आपका बच्चा तीन महीना का हो गया है तो उसके बाद आप ये प्रोसेस कर सकते हैं। और आपको कब करना है, जब बच्चा आपका साल भर के अंतर्गत हो तब, क्योंकि बाल जब हार्ड हो जाते हैं तो ये टूटता नहीं है। तो इसलिए आप क्या कीजिए, बच्चे के शरीर में इस तरीके से आटे से लोई बना लीजिए, आपका बच्चा छोटा है तो, और अपने बच्चे के शरीर में आप इसको इस तरीके से यूज कीजिए। और फ्रेंड्स कई बार क्या होता है, आप अपने फेस पे भी अगर जैसे आप बड़े हो और फेस पे भी आटा ड्राई करके आप थोड़ा सा इससे ड्राई करके आप अपने फेस पे रगड़ोगे ना तो उससे भी बाल टूटता है। तो ये ट्रिक आप भी यूज कर सकते हैं फेस पे बस, क्योंकि हाथ पैर का बाल नहीं टूटेगा, फेस का टूट सकते हैं जैसे आप बड़े हो तो। तो वीडियो आपको अच्छे लगे फ्रेंड्स तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।